कई साल पहले की बात है, एक गांव में शंकर नाम का एक लकड़हारा रहता था। वो रोज जंगल में लकड़ी काटने जाता। कटी हुई लकड़ियां बेचकर उसे जो कुछ पैसे मिलते उनसे वो घर के लिए खाने का सामान खरीद लेता। एक दिन लकड़हारा जंगल में बहती नदी के पास एक पेड़ पर लकड़ी काटने चढ़ा। पेड़ की टहनियां काटते काटते उसकी कुल्हाड़ी नीचे गिर गई। जल्दी से लकड़हारा उस पेड़ से नीचे उतरा और अपनी कुल्हाड़ी को ढूंढने लगा, लेकिन उसकी कुल्हाड़ी जमीन पर गिरने के बजाय नदी में गिर गई थी। नदी काफी गहरी और तेज बहाव की होने के कारण उसे अपनी कुल्हाड़ी कई घंटों तक ढूंढने पर भी नहीं मिली। लकड़हारे के पास नई कुल्हाड़ी खरीदने के पैसे भी नहीं थे। अंत में लकड़हारा परेशान होकर रोने लगता है। लकड़हारे के रोने की आवाज़ सुनकर नदी देवता प्रकट हुए। उन्होंने लकड़हारे से पूछा, पुत्र क्या हुआ, तुम इस तरह से रो क्यों रहे हो? इस नदी में तुम्हारा क्या खो गया है? नदी के देवता के यह कहने पर लकड़हारे ने कुल्हाड़ी के नदी में गिरने की बात उनको बताई। नदी देवता ने पूरी बात सुनने के बाद लकड़हारे को कुल्हाड़ी ढूंढने की बात कहकर वहां से चले गए। कुछ देर बाद नदी देवता फिर प्रकट हुए और लकड़हारे को कहा, मैं तुम्हारी कुल्हाड़ी लेके आया हूँ। नदी देवता की बात सुनकर लकड़हारे के चेहरे पर मुस्कान आ गई। लकड़हारे ने देखा कि नदी देवता ने नदी से सुनहरी कुल्हाड़ी निकाली है। लकड़हारे ने नदी देवता से कहा, यह कुल्हाड़ी मेरी नहीं है। जिस किसी भी व्यक्ति की यह कुल्हाड़ी है उसे यह कुल्हाड़ी आप वापस लौटा दीजिए। नदी देवता यह बात सुन दोबारा नदी में गायब हो गए और फिर से प्रकट हुए तो उनके पास चांदी की कुल्हाड़ी थी। यह देख लकड़हारे ने फिर से वही बात कही कि यह कुल्हाड़ी मेरी नहीं है। जिस किसी भी व्यक्ति की यह कुल्हाड़ी है उसे यह कुल्हाड़ी आप वापस लौटा दीजिए। तीसरी बार नदी देवता जब नदी से वापस प्रकट हुए तो उनके पास लोहे की कुल्हाड़ी थी। अपनी कुल्हाड़ी देख लकड़हारा बहुत खुश हुआ और उसने नदी देवता से कहा है, नदी देवता, यही मेरी कुल्हाड़ी है जो पेड़ पर लकड़ियां काटते वक्त मेरे हाथ से नीचे गिर गई थी। आप यह कुल्हाड़ी मुझे दे दीजिए और बाकी सब कुल्हाड़ियां अपने असली मालिक तो वापस लौटा दीजिए। लकड़हारे की ईमानदारी देख नदी देवता बहुत खुश हुए और उन्होंने लकड़हारे से कहा, तुम्हारे मन में किसी भी प्रकार का लालच नहीं है। तुम्हारी जगह कोई और होता तो सोने की कुल्हाड़ी देखते ही उसे झट से ले लेता, लेकिन तुमने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया। तुमने चांदी की कुल्हाड़ी लेने से भी मना कर दिया। तुम्हें तो अपनी लोहे की कुल्हाड़ी ही चाहिए थी। तुम्हारी ईमानदारी से प्रभावित होकर मैं तुम्हें तुम्हारी कुल्हाड़ी के साथ सोने और चांदी की कुल्हाड़ी भी उपहार स्वरूप देना चाहता हूँ। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि ईमानदारी एक अच्छी आदत है और ईमानदार व्यक्ति की चारों तरफ प्रशंसा ही होती है।